हरियाणा विधानसभा चुनाव के नतीजे कल घोषित होने वाले हैं और इस वक्त हरियाणा में सियासी पारा हाई है। पर इससे पहले जब हरियाणा में भाजपा अपने प्रत्याशियों के नाम की लिस्ट जारी कर रही थी और सबको टिकट बांट रही थी, तब भी सियासी गलियारे में ऐसी ही हलचल देखने को मिल रही थी। गुड़गांव के विधानसभा क्षेत्र बादशाहपुर से BJP किसको उतारने वाली है, इसको लेकर कयासों के बाजार गर्म थे। उस वक्त भाजपा के एक नेता ने कहा था कि अगर मुझे बादशाहपुर से टिकट नहीं मिलता है तो इस वक्त प्रदेश में दो पार्टियां हैं, मैं दूसरी में चला जाऊंगा। और उसी के बाद उनकी एक बैठक गृह मंत्री अमित शाह के साथ होती है और प्रदेश में भाजपा के दूसरे नाम की सूची में उनका नाम आ जाता है। ये हरियाणा भाजपा के कद्दावर नेता और पूर्व मंत्री राव नरबीर सिंह। आज हमारे खास शो में हम बात करेंगे राव नरबीर सिंह के बारे में, जो सबसे कम उम्र में गृह राज्य मंत्री बना दिए गए थे। बादशाहपुर क्षेत्र से तेरह प्रत्याशी चुनावी मैदान में हैं और राव नरबीर सिंह को इस बार टक्कर आम आदमी पार्टी के वीर सिंह बीरू और कांग्रेस के वर्धन यादव दे रहे हैं। राव नरबीर सिंह एक राजनीतिक पृष्ठभूमि वाले परिवार से आते हैं और उनके पिता राव महावीर सिंह तीन बार विधायक रह चुके हैं। प्रदेश सरकार में वह भी मंत्री थे। वहीं राव नरबीर सिंह के दादा राव मोहर सिंह आजादी से पहले 1942 एवं 1946 में पंजाब विधानसभा के लिए चुने गए थे, जिस वजह से आजादी के पहले से लेकर आजादी के बाद तक काफी बड़े नेताओं के साथ राव नरबीर सिंह के परिवार का संबंध रहा है। राव नरबीर सिंह का जन्म 2 अप्रैल 1961 में गुड़गांव में हुआ था और उन्होंने अपने राजनीतिक जीवन की शुरुआत लोक दल से की थी। लोक दल के टिकट पर उन्होंने उन्नीस सौ सत्तासी में जाटूसाना से चुनाव लड़ा था और जीता था। राजनीति में आने से पहले वो बैंक की नौकरी किया करते थे, पर राजनीति में आने के बाद उन्नीस सौ सत्तासी में ही उन्हें सबसे कम उम्र यानी 26 साल में गृह राज्य मंत्री बना दिया गया। जब उन्हें ताऊ देवीलाल ने यह मंत्री पद दिया था, तब देवीलाल ने कहा था कि राव का छोड़ा कुछ करेगा, क्योंकि अपने पहले ही चुनाव में उन्होंने राव इंद्रजीत को हरा दिया था। राव इंद्रजीत वही है जिनकी राजनीतिक विरासत भी काफी अच्छी खासी है। वो अहिरवाल के राजा राव तुलाराम के वंशज है और हरियाणा के पूर्व मुख्यमंत्री राव वीरेंद्र सिंह के पुत्र है। इसके अलावा rao inderjit singh राव बीरेंद्र सिंह की सरकार में मंत्री भी रह चुके हैं और राव इंद्रजीत को हराकर rao narbir singh ने चौधरी देवीलाल सहित हरियाणा राजनीति के सभी दिग्गजों को अपना दीवाना बना दिया था। अगर rao narbir singh की बात करें तो लोकदल और कांग्रेस के अलावा वो हरियाणा विकास पार्टी, बहुजन समाज पार्टी, हरियाणा जनहित कांग्रेस का भी हिस्सा रहे हैं और 2014 के विधानसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी के टिकट पर पहली बार बादशाहपुर से उन्होंने चुनाव लड़ा था। यही नहीं, 2014 के चुनाव में उन्होंने जीत भी हासिल की। इसके बाद उन्हें 2014 में ही हरियाणा BJP पार्टी का वाइस प्रेसिडेंट बनाया गया और हरियाणा कैबिनेट में उन्हें मंत्री पद भी मिला।
अब वो एक बार फिर मैदान में है और मजबूत है। ऐसे में देखना होगा कि जो बाहुबल अभी तक हमें बिहार और यूपी में देखने को मिला था, क्या अब वो हरियाणा में भी देखने को मिलेगा। और इन सब राजनीतिक समीकरणों के बीच ये भी देखना होगा कि जिन बड़े परिवारों की हरियाणा के राजनीति में तूती बोलती थी वो आज अलग थलग दिख रहे हैं। ऐसे में अपनी पुरानी विरासत बचाए rao narbir singh और कितनी लंबी राजनीतिक पारी खेल सकते हैं। देश और दुनिया की बाकी तमाम खबरों के लिए देखते रहे The News15. नमस्कार।